हेलो व्यूअर्स, मैं हूं गोल्डी और Goldie's Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कुंदरू की एकदम अलग सी रेसिपी।
इस
ऐसी रेसिपी जो शायद आज से पहले आपने कभी नहीं ट्राई किया होगा और यकीन मानिए अगर आपने इसे बना लिया ना तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे और दो के बदले चार रोटियाँ खा जाएंगे। इतनी ज़्यादा टेस्टी आज की हमारी ये रेसिपी बन करके तैयार होगी। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना। बहुत ही मज़ेदार वाली रेसिपी है, बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़बरदस्त। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाया जाए।
तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए शुरू करते हैं।
कुंदरू की बहुत ही अलग सी रेसिपी बनाने के लिए हमने यहाँ पे आधा किलो के करीब कुंदरू लिया है और अब मैं आपको बताती हूँ, इसे हमें बहुत ज़्यादा कट नहीं करना है। आप चाहें तो इसे इस तरीके से खड़ाई भी बना सकते हैं या फिर आपको क्या करना है, हम यहाँ पे एक कुंदरू लेंगे, इसके आगे और जो पीछे का जो हिस्सा है ना छोटा सा, हम इसे कट करेंगे और हमें इसे बीच में इस तरीके से चीरा लगाना है। आप चाहें तो फोक के सहारे से पोक भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप क्या करिए, आप डायरेक्टली आप इसे इसी तरीके से बना सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप डायरेक्टली पूरा इसे खड़ा बना लीजिए। मैं इसलिए इसमें चीरा लगा रही हूँ ताकि मसाले वगैरह इसमें बहुत ही आसानी से चले जाएं। तो इस तरीके से हमने इसे कट कर लेना है एकदम परफेक्ट इसी तरीके से। तो सारे कुंदरू को ना हम फटाफट से हल्का हल्का सा दोनों तरह से कट करके हम इस तरीके से चीरा लगा लेंगे। और ये लीजिए, सारे कुंदरू को मैंने यहाँ पे अच्छी तरीके से दोनों तरफ से कट करके हल्का सा चीरा लगा लिया है। इसे मैंने पहले ही अच्छी तरीके से वॉश कर लिया था। अब मुझे इसमें डाल देना है नमक स्वाद के अनुसार या आधा छोटा चम्मच। हल्दी पाउडर डाल दूंगी आधा छोटा चम्मच के करीब। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच। सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से इस तरीके से टॉस कर लेना है ताकि मसाले और कुंदरू आपस में अच्छी तरीके से मिल जाए और कुंदरू के ऊपर सारे मसाले अच्छे से कोट हो जाएं। ये देखिए एकदम परफेक्ट। इसी तरीके से हमें इन्हें अच्छी तरीके से टॉस करना था। तो आइए फटाफट से नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हमने यहाँ पे ले ली है एक कढ़ाई। आप यहाँ पे एल्युमिनियम की कढ़ाई भी ले सकते हैं। इसमें हमें डाल देना है रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म करना है और अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए इस कुंदरू को डालूंगी और इन्हें डालने के बाद ना मुझे इन्हें मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छी तरीके से फ्राई करना है, या तो आप शैलो फ्राई भी इसे कर सकते हैं। इस तरीके से हम इसे फ्राई करेंगे ना, यानी शैलो फ्राई करेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाएगा और इसमें ऑयल भी थोड़ा कम ही लगता है। तो मैं इसे लगभग दस से बारह मिनट के लिए धीमी आंच पे अच्छी तरीके से पकने दूंगी ताकि कुंदरू अच्छी तरीके से अंदर से भी पक जाए और बाहर से भी अच्छी तरीके से कलर आ जाए। तो अब मैं दस से बारह मिनट बाद आपको चेक करके दिखाऊंगी। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि कुंदरू को पकते हुए दस से बारह मिनट हो चुके हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक गया है। इसका कलर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आया है और इसे ना अंदर से पकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है और हल्का सा अंदर से सॉफ्ट भी हो गया है। तो इसी तरीके से मुझे सारे कुंदरू को फ्राई कर लेना है। तो दूसरे बैच के कुंदरू को भी मैं डाल करके अच्छी तरीके से फ्राई कर लूँगी।
सो फाइनली आप देख सकते हैं कि पूरे कुंदरू को मैंने अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है, यानी शैलो फ्राई कर लिया है। तो अब नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट प्रोसेस में हमने यहाँ पे सेम कढ़ाई ली है, सेम ऑयल में ही ऑयल को हमने अच्छे से गर्म कर दिया है। इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच के करीब ज़ीरा, आधा छोटा चम्मच के करीब सौंफ, थोड़ा सा इसमें डाल देंगे करी लीव्स और अब मुझे इसमें डाल देना है बारीक कटा हुआ प्याज। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के अनियन को चॉप कर लिया था, एकदम छोटे छोटे पीसेस में चॉप किया था। आप चाहें तो इसे पीस भी सकते हैं। और अब मुझे इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए तब तक पकने देना है जब तक कि ये प्याज हल्का सा सॉफ्ट नहीं हो जाता है। इस तरीके से हमें पकने देना है। अगर आप यहाँ पे अनियन नहीं खाते हैं तो आप क्या करिए, इसके रिप्लेसमेंट में जो मगज होता है उसे पीस करके आप डाल सकते हैं। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि प्याज को पकते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और इसका कलर भी बहुत ही अच्छे से बदल गया है। प्याज अच्छे से भुन गए हैं और ऑयल भी इसने छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब इस स्टेज पे मुझे इसमें ऐड कर देना है लहसुन। तो मैंने यहाँ पे लगभग आठ से दस लहसुन की कलियाँ को अच्छी तरीके से ग्रेट करके डाला है। आप क्रश करके भी डाल सकते हैं। सब्ज़ी को तीखा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे चार से पाँच तीखी वाली मिर्च डाली है, जिसे दो बीच में से दो पार्ट में कट करके डाला है। तो सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें भूनना है, पकने देना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। तो हमने यहाँ पे लगभग दो बड़े साइज़ के टमाटर को बारीक कट कर लिया है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप चाहें ना तो यहाँ पे प्यूरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अगर आप इसे बारीक कट करके डालते हैं ना तो बहुत अच्छा इसका टेक्सचर आता है। और गाइस टेस्ट तो पूछे मत, बहुत ज़्यादा अमेजिंग ये बन करके तैयार होगा। तो चलिए इसी के साथ साथ ना मैं इसमें कुछ सूखे मसाले भी डाल देती हूँ ताकि वो भी अच्छी तरीके से पक जाए। तो हल्दी पाउडर ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच, दो बड़े चम्मच हम यहाँ पे ऐड करेंगे धनिया पाउडर। इसी के साथ साथ हम इसमें एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे तीखी लाल मिर्च पाउडर और एक से डेढ़ बड़े चम्मच के करीब हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। और अब मुझे इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए पकने देना है तब तक जब तक कि प्याज और मसाले अच्छे से पक ना जाएँ। बहुत लोग क्या करते हैं ना, इसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा दही या फिर आप मलाई भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं करूँगी। ऐसी हमारी ये जो सब्ज़ी है ना बहुत अमेजिंग बनेगी। तो फटाफट से मैं इसे ढक देती हूँ और धीमी आँच पर पाँच से सात मिनट के लिए पकने दूँगी। टमाटर, प्याज और मसालों को पकते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पक गया है, सॉफ्ट हो गया है टमाटर और ऊपर ऑयल आना शुरू हो गया है, यानी कि बहुत ही अच्छे से पक गया है। तो अब इस स्टेज पे मुझे ऐड कर देना है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप यहाँ पर इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए कसूरी मेथी डालेंगे ना तो और ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगा। तो फिर से मैं इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। और सभी चीज़ों को मिक्स करने के साथ साथ अब मुझे इसमें डाल देना है शलो फ्राई किए हुए कुंदरू, एकदम परफेक्ट। और अच्छी तरीके से अब मैं इसे भी मिक्स करूँगी और एक से डेढ़ मिनट के लिए मुझे इसे पकने देना है।
सो फाइनली हमने यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब मुझे इसमें डाल देना है पानी। तो हम यहाँ पे दो कप के करीब पानी ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद अब मुझे इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करना है और मैं इसे तब तक पकने दूंगी जब तक कि इसमें से पाँच से छः उबाल आ नहीं जाती है और कुंदरू और ज़्यादा सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं, तब तक हमें इसे पकने देना है। तो याद रखना फ्लेम को बहुत ज़्यादा हाई भी मत कर देना, मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। तो अब मैं इसे ढक देती हूँ और पाँच से छः मिनट बाद इसे चेक करेंगे हम। तो लीजिए सब्ज़ी को पकते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं बहुत अच्छी उबाल आ रही है इसमें से। इसका कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा आया है और बहुत ज़्यादा टेस्टी आपकी ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो गया अगर आप इस तरीके से बनाते हैं। तो आइए फटाफट से एक बार चेक कर लेते हैं। और ये देखिए जो ग्रेवी है वो अच्छी तरीके से हल्की सी गाढ़ी है और बहुत ही अच्छी तरीके से ये जो कुंदरू है ना सॉफ्ट हो गए हैं, पक गए हैं, बहुत ही मज़ेदार दिख रहा है। ये देखिए है ना, बहुत ज़्यादा लजीज। तो अब इस स्टेज पे मुझे क्या करना है, फ्लेम को ऑफ करना है और फटाफट से इस सब्ज़ी को ना मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। आप देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी है, खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। और कुंदरू की अगर आपने ऐसी सब्ज़ी बना ली ना तो यकीनन आप दो के बदले चार रोटी खाएंगे। और ये सब्ज़ी आप नान, पूरी, पराठा, चावल सबके साथ खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत अमेजिंग बनती है। और अब मैं इस सब्ज़ी को थोड़ी सी गार्निश करूँगी बारीक कटे हुए हरे धनिया के साथ। और ये लीजिए गाइस, बहुत ज़्यादा टेस्टी सी हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बहुत अमेजिंग है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो आप भी इस तरीके से कुंदरू की एक बार सब्ज़ी बना करके देखिए, I am sure आपको ये रेसिपी डेफिनेटली पसंद आएगी। और अगर आपने इसे ट्राई किया है तो इसकी पिक मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर टैग कर देना। और गाइस वीडियो पसंद आने पर एक लाइक तो ज़रूर बनता है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बगल में छोटा सा बेल आइकन होगा उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले मेरे नए अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे। Thank you for watching Goldie's Kitchen. Bye bye friends, मैं जल्द ही मिलूंगी आपके लिए और भी नई नई इंटरेस्टिंग सी रेसिपी लेकर के। तब तक के लिए मैं इसे इंजॉय करती हूँ और आप देखते रहिए Goldie's Kitchen. Bye bye.